लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक करें बेल आइकॉन को ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें बिल्कुल free. Hit the red button for subscription and click the bell icon for upcoming videos. It's free.
ये novel TheMasterofPetersburg जो कि एक साउथ अफ्रीकन राइटर जेएम कॉट्जी ने 1994 में लिखा था, ये एक फिक्शनल वर्क है जिसमें रशियन राइटर फिडोर दोस्तोयेव्स्की को प्रोटोगोनिस्ट के तौर पर दिखाया गया है। यानी फिक्शनल वर्क है लेकिन कुछ करैक्टर इसमें रियल भी हैं। नॉवल के स्टार्ट में ही दोस्तोयेव्स्की के स्टेप सन पेवल की डेथ हो जाती, तो दोस्तोयेव्स्की अपने बेटे की बिलोंगिंग्स जिसमें उसके इस्तेमाल की बहुत सारी चीज़ें थी वो हासिल करने सेंट पीटर्सबर्ग पहुंचते हैं। सेंट पीटर्सबर्ग उस वक्त रशिया का कैपिटल होता था और दोस्तोयेव्स्की को बेटे की अचानक मौत थोड़ी मिस्टीरियस भी लगती है, इसलिए वहाँ पर पहुँचते हैं ताकि पता करें क्या हुआ, कैसे हुआ। जब ये वहाँ बेटे के फ्लैट पर जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उसकी सारी चीज़ें पुलिस के कब्ज़े में हैं। वहाँ इनकी मुलाकात एक औरत एना और उसकी बेटी मेट्रियन के साथ हो जाती है जो पेवल के साथ रहते थे। जब दोस्तोयेव्स्की पुलिस से राब्ता करता है तो उसे पता चलता है कि पेवल एक पॉलिटिशियन सर्जी नेकायेव के साथ काम करता था जो रशियन रेवोल्यूशनरी भी थे और एक एजिटेटर भी थे। दोस्तोयेव्स्की को पुलिस की बातों पर यकीन नहीं आ रहा होता है, लेकिन वो इंतज़ार करता है कि उसके बेटे की जो डायरीज़ हैं और दूसरी राइटिंग्स हैं वो उसे मिल जाएं तो शायद क्लियर हो सके कि उसका बेटा क्या कर रहा था और किसके साथ काम कर रहा था। दोस्तोयेव्स्की को लगता है कि पुलिस उसकी शायद एक्टिविटीज़ पर नज़र भी रखे हुए है, यानी पुलिस उसका पीछा भी कर रही है। दोस्तोयेव्स्की का राब्ता नेकायेव के साथ होता है। वो दोस्तोयेव्स्की को कहता है कि उसके बेटे के कत्ल में पुलिस इन्वॉल्व है और वो दोस्तोयेव्स्की को उस जगह पर भी लेकर जाता है जहाँ पर उसके बेटे की लाश मिली थी। पुलिस भी उसके कत्ल की इन्वेस्टिगेशन कर रही होती है, लेकिन अभी तक कुछ क्लियर नहीं होता। इसी दौरान दोस्तोयेव्स्की का अफेयर एना के साथ शुरू हो जाता है। दोस्तोयेव्स्की को ऐसा लग रहा होता है कि नेकायेव उसको अपने मकासद के लिए यूज़ करना चाहता है ताकि दोस्तोयेव्स्की पुलिस के ख़िलाफ़ पैम्पलेट लिखे और अपने बेटे की मौत का ज़िम्मेदार भी पुलिस को ही ठहरा दे। दोस्तोयेव्स्की को लग रहा होता है कि शायद नेकायेव उससे कुछ छुपा रहा है। दोस्तोयेव्स्की पुलिस के ख़िलाफ़ लिखने के बजाय नेकायेव और उसके साथियों के ख़िलाफ़ एक पैम्फलेट लिख देता है जिसमें पेवल के कत्ल में नेकायेव और उसके साथियों पर वो शक का इजहार करता है। इसके बाद शहर में, सिटी में बहुत अफरा तफरी फैल जाती है और स्टूडेंट्स जलाओ गिराओ शुरू कर देते हैं और दोस्तोयेव्स्की इन सब इवेंट्स को फिक्शनलाइज करता है। इस नावल में दोस्तोयेव्स्की के नौजवान बेटे पेवल की जिस तरह मिस्टीरियस डेथ होती है, ऐसे ही राइटर कॉट्जी के बेटे की भी एक एक्सीडेंट में मिस्टीरियस डेथ हो गई थी और वो भी काफ़ी नौजवान थे, तो ये एक तरह की रिजेम्बलेंस हमें मिलती है इस प्ले में।